Hello friends, welcome to nursing study. आज की वीडियो में हम बात करेंगे प्रोसीजर्स के बारे में। तो अगर आप बीएससी नर्सिंग सेकेंड ईयर में हैं और जीएनएम सेकेंड ईयर में हैं तो आपको एक क्राइटेरिया फ़ाइल जो है वो बनाना होता है। तो उसके अंदर काफ़ी सारे प्रोसीजर भी आपको बनाने हैं। तो प्रोसीजर कैसे बनाए जाते हैं और डिफरेंट डिफरेंट प्रोसीजर होंगे अकॉर्डिंग टू आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग प्रोसीजर होते हैं। तो मैं इसमें बताऊंगी कि आपको प्रोसीजर कैसे बनाना है। तो यहाँ पर हम एग्जांपल ले रहे हैं Procedure On Nebulization, ठीक है। नेबुलाइजेशन पर एक प्रोसीजर हम बना रहे हैं, तो कैसे आपने इसको बनाना है। तो सबसे पहले आप एक फ्रंट पेज बनाएंगे। फ्रंट पेज पर आप अपना कॉलेज का नाम लिखेंगे और उसके बाद ये प्रोसीजर लिखेंगे कि कौन सा प्रोसीजर आप बना रहे हैं। नीचे लिखेंगे आप सब्जेक्ट का name, medical surgical nursing 1 है या 2 है वो मेंशन करेंगे। उसके बाद सबमिटेड टू, जिस भी टीचर्स, अ, आपसे ये क्राइटेरिया बनवा रहे हैं उनका नाम लिखेंगे और सबमिटेड बाय यानी कि आप अपना नाम लिखेंगे। इसके बाद सेकंड पेज पे आ जाएगा हमारा नेबुलाइजेशन के बारे में आपने बताना है। तो कोई भी प्रोसीजर है, कोई किसी भी तरह का आप प्रोसीजर ब-, बना रहे हैं, चाहे वो एमएसएन का प्रोसीजर है या फिर नर्सिंग फाउंडेशन का प्रोसीजर है, तो सेम इसी तरह से ही बनाए जाते हैं। तो कोई भी प्रोसीजर दिया जाए आपने इसी तरह से बनाना है। एक एग्जाम्पल भी है और आपको एक टॉपिक भी मिल जाएगा कि नेबुलाइजेशन का प्रोसीजर कैसे बना हुआ है। तो सबसे पहले आपने हेडिंग देना है, टॉपिक का हेडिंग होगा, उसके बाद उसके डेफिनेशन बतानी है, नेबुलाइजेशन होता क्या है, ठीक है, डिफाइन किया हुआ है क्या है, ठीक है। दो डेफिनेशन यहाँ पर मैंने दी है कि नेबुलाइजेशन होता क्या है। It is used to the liquefy and remove the retained secretion from the respiratory tract, ठीक है, कि क्या है, अ, सिक्रीशन को रिमूव करने के लिए नेबुलाइजेशन एक लिक्विफाइड मेडिसिन होती है जो पेशेंट को दी जाती है। तो इसी तरह से अगर दो डेफिनेशन है, तीन डेफिनेशन है, तो यहाँ पर आप सबसे पहले डेफिनेशन डिफाइन करेंगे कि नेबुलाइजेशन होता क्या है। उसके बाद आता है इसमें पर्पस क्या होता है, ठीक है, कोई भी टॉपिक है उसका पर्पस क्या है, क्यों, अ, ये प्रोसीजर जो है वो किया जा रहा है, तो पर्पस मेंशन करेंगे। कुछ पॉइंट्स जो है पर्पस में आप डालेंगे, जैसे यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है। तो जो भी चीज़ें आप मेंशन कर रहे हैं, चाहे आप पर्पस लिख रहे हैं, एम्स लिख रहे हैं, तो सभी को अपने पॉइंट्स में लिखना है, पैराग्राफ में कुछ भी आपने बना करके नहीं लिखना है। इस तरह से आप पॉइंट्स बनाएंगे। तो यहाँ से तो पर्पस हमारे सेकंड पेज तक हमारे पर्पस चल रहे हैं यहाँ पर, ये देखिए। तो सभी को मैंने पॉइंट्स में यहाँ पर मेंशन किया हुआ है क्या क्या पर्पसेस होते हैं नेबुलाइजेशन के। तो नेक्स्ट आ जाता है इसमें टाइप्स ऑफ नेबुलाइजेशन, कितने टाइप का नेबुलाइजेशन जो है वो पेशेंट को दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाता है अल्ट्रासोनिक, ठीक है, इंजेक्टेड या फिर इनहेले, इनहेलर। तो टाइप्स लिख ले, लिख लेंगे। अगर किसी प्रोसीजर के टाइप्स हैं तो आप इसमें टाइप्स में मेंशन कर सकते हैं कि इस टाइप का जो, अ, टॉपिक है या इसके टाइप्स हैं। नेक्स्ट पेज पे आ जाता है इसके फंक्शंस, क्या-क्या फंक्शन होते हैं नेबुलाइजेशन के।
तो इनको भी आपने पॉइंट्स में मेंशन करना है। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि जो भी चीज़ आप मेंशन कर रहे हैं, टाइप्स हैं, पर्पस हैं, एम है, तो सभी को आपने पॉइंट्स में बताना है, पैराग्राफ में नहीं बनाना है। अगर आपको ये टॉपिक, ये प्रोसीजर जो है बनाने को दिया गया है तो आप इसमें से भी कॉपी करके बना सकते हैं। आप स्क्रीनशॉट लेकर के इसको सेव करके आप अपना टॉपिक जो है वो प्रिपेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे इक्विपमेंट। कोई भी प्रोसीजर आप कर रहे हैं उसमें इक्विपमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है, यानी कि इक्विपमेंट के बिना जो है प्रोसीजर नहीं होता है। तो कौन-कौन से इक्विपमेंट जो है वो यूज़ किए जाएंगे Nebulization में, वो यहाँ पर मेंशन किए गए हैं। तो यहाँ पर सभी के नाम लिखे हुए हैं, क्या-क्या यूज़ किया हमने, जैसे स्टरलाइज वाटर है, कॉटन बॉल है, फेस मास्क है, ठीक है, स्पूटम मग है, डिस्पोजल किडनी ट्री, ट्रे है, मेडिकल मेडिकेशन कार्ड है। तो ये सारा क्या है, इक्विपमेंट है जो कि हमें इस Nebulization प्रोसीजर को करने के लिए रिक्वायर होते हैं। उसके बाद आ जाता है हमारा प्रोसीजर, प्रोसीजर और रैशनल, ठीक है। आपने इस तरह से एक चार्ट बनाना है, इस तरह से आप चार्ट बनाएंगे, एक साइड लिखेंगे आप प्रोसीजर कि प्रोसीजर, अ, जो है क्यों किया जा रहा है और इसका रैशनल यानी कि रीज़न क्या है, क्यों हमने ये प्रोसीजर किया है पेशेंट के लिए। तो इसको भी पॉइंट्स में लिखेंगे, एक एक पॉइंट्स लिखेंगे और उसका रैशनल जो है वो आप बनाते जाएंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे किस तरह से मैंने जो है एक पॉइंट्स बनाया, फिर सेकंड पॉइंट्स को भी ऐसे ही बनाया है, प्रोसीजर लिखा है और उसका रैशनल भी यहाँ पर लिखा हुआ है। नेक्स्ट पेज पे भी यहाँ पर हम प्रोसीजर और रैशनल, तो जितने भी पॉइंट्स हैं आप अपनी मर्जी से जितने चाहें आप पॉइंट्स यहाँ पर लिख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसके 12 पॉइंट जो हैं वो मेंशन किए हैं, सभी का प्रोसीजर और रैशनल कि किस लिए हमने ये प्रोसीजर किया है या पेशेंट पर क्यों ये प्रोसीजर हम कर रहे हैं। नेक्स्ट पेज पे आ जाता है हमारा प्रोसीजर। अब हम प्रोसीजर जो है वो कैसे करने वाले हैं पेशेंट पर, तो उसको यहाँ पर मेंशन किया गया है, इसको भी पॉइंट्स में हमने डाला है यहाँ पर। तो अगर आपको टॉपिक दिया गया है तो आप यहाँ से बना सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है हमारा आफ्टर केयर, ठीक है, यानी कि प्रोसीजर परफॉर्म होने के बाद प्रोसीजर जो है वो पेशेंट को दे दिए गए हैं। प्रोसीजर देने के बाद क्या-क्या केयर की जाती है, कोई भी प्रोसीजर आपको दिया गया है बनाने के लिए आपने सारी चीज़ें मेंशन कर दी हैं, उसमें क्या होता है, क्या पर्पस है, क्या एम है, ठीक है, टाइप्स कितने होते हैं और क्या उसका फ़ंक्शन होता है और कौन कौन से इक्विपमेंट आपने यूज़ किए हैं, उसका रैशनल क्या है और उसका लास्ट में प्रोसीजर ज़रूर लिखना है आपने, प्रोसीजर क्या है, किस तरह से आपने वो जो टॉपिक दिया गया है या फिर जो चीज़ आप पेशेंट पर अप्लाई कर रहे हैं उसका क्या प्रोसीजर रहा है। और लास्ट में आपने लिखना है इसका आफ्टर केयर कि जो भी प्रोसीजर आपको दिया गया है उसकी आपने प्रोसीजर देने के बाद कैसे केयर करनी है। ठीक है, तो यहाँ पर इसको भी पॉइंट्स में डाला है कि कैसे Nebulization देने के बाद पेशेंट की कैसे कैसे जो है वो केयर की जा सकती है। तो यहाँ पर मैं आपको टॉपिक नहीं समझा रही हूँ कि क्या होता है, लेकिन सिर्फ आपको बता रही हूँ कि कैसे आपने ये बनाना है। ठीक है, कैसे प्रोसीजर कोई भी टॉपिक है कैसे आपने उसको प्रोसीजर को अपने कंप्लीट करना है। और उसके बाद लास्ट पेज पे आ जाता है हमारा बिब्लियोग्राफी। ठीक है, बिब्लियोग्राफी यहाँ पर मैंने नहीं लिखा है क्योंकि बिब्लियोग्राफी जो है वो आप अपने जो भी टॉपिक कहीं से भी आप ले रहे हैं, चाहे आप बुक से ले लेकर के लिख रहे हैं या फिर ऑनलाइन से चेक कर रहे हैं, गूगल से लिया है, विकीपीडिया से लिया है, तो उसका लिंक आपने यहाँ पर लिखना है। अगर आपने बुक से लिया है तो उसको भी आपने पॉइंट्स में, सभी चीज़ें पॉइंट्स में मेंशन करनी है। तो पॉइंट्स वन टू थ्री डाल करके फर्स्ट अगर आपने बुक से लिया है तो आप पहले बुक का नाम लिखिए, सेकंड पर आप लिंक डाल सकते हैं। ठीक है, उसके अकॉर्डिंग आप बिब्लियोग्राफी में सारी चीज़ें मेंशन कर सकते हो। तो इसी तरह से जो कंप्लीट प्रोसीजर है एक वो बन जाता है। तो इसमें अगर कुछ भी आपको डाउट हो, कोई भी अगर आपको टॉपिक दिया गया है आप पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं कोशिश करूँगी आपकी जो क्वेरीज है उसको कंप्लीट करने की। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you for watching.